Hello students, welcome once again. आज हम partial fraction में कौन सा टाइप करेंगे जब डिग्री ऑफ न्यूमरेटर इक्वल है डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर के, या डिग्री ऑफ न्यूमरेटर ग्रेटर है डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर्स। ये दोनों टाइप हम आज इसमें करेंगे, ठीक है। चलिए पहले हम लेते हैं क्वेश्चन जिसमें डिग्री इक्वल है न्यूमरेटर की भी और डिनोमिनेटर की भी। X into x into x, तो न्यूमरेटर की डिग्री कितनी हो गई, तीन लीनियर फैक्टर मल्टीप्लाई कर रहे हैं यानी 3। डिनोमिनेटर में भी तीन लीनियर फंक्शन आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं, फैक्टर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर भी कितना है, 3, यानी दोनों की डिग्री क्या है, इक्वल है। तब आपने क्या करना है, x into x into x, यानी x cube का जो फैक्टर है उसके साथ कोई कांस्टेंट नहीं है, that means 1 है। X into x into x, यहाँ पे भी x cube हमें मिल रहा है, तो इसको जब आप एज्यूम करेंगे x, x plus 1, x plus 2 upon x plus 3, x plus 4, x plus 5, तो इसको आपने क्या लेना है, जो भी x cube का कोफिशिएंट यहाँ पर है और यहाँ पर है, x cube x cube cancel कर देना है, यानी आ जाएगा हमारे पास 1, ठीक है। फिर आप लेंगे a upon जो फर्स्ट फैक्टर है डिनोमिनेटर का, b upon जो सेकंड फैक्टर है डिनोमिनेटर का, और c upon जो थर्ड फैक्टर है। ठीक हो गया यहाँ तक। अब हमने क्या करना है, अगेन इसका LCM लेना है। जब हम LCM लेंगे तो लेफ्ट साइड में तो हमें यही टर्म मिल जाएगा, ठीक है, और राइट साइड में 1 के साथ ये तीनों फैक्टर मल्टीप्लाई होंगे, क्योंकि 1 के अपॉन में तो कोई फैक्टर नहीं है, ठीक है जी। और a के साथ क्या आएगा, a के साथ ये फैक्टर नहीं आएगा, x plus 4 आएगा और x plus 5 आएगा। इसी टाइप से b के साथ x plus 3 आएगा और x plus 5 आएगा, और c के साथ x plus 3 और x plus 4। Upon का टर्म अपॉन के टर्म से कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। बस ये स्टेप इसमें अलग है, बाकी वही है सेम जो हमने फर्स्ट टाइप किया था। फिर से आपने क्या करना है, पहले पुट करना है x plus 3 को 0 के इक्वल, और x की वैल्यू कितनी आ गई, -3। पूरी क्वेश्चन में पुट करेंगे आप, ठीक है। यहाँ भी x plus 3 involve है, 0 हो जाएगा, यहाँ भी x plus 3 involve है, 0 हो जाएगा, ये भी 0 हो जाएगा। तो यहाँ से मुझे a की वैल्यू मिल जाएगी कितनी, -3, -3 प्लस 1 -2, -3 प्लस 1 यानी -1। A के साथ क्या क्या फैक्टर है, a के साथ है -3 प्लस 4, -3 प्लस 5, ठीक, 3 2 जा 6 माइनस यानी 2a हो गया -6 और a की वैल्यू मुझे मिल गई -3, 2 3 जा 6। ठीक, चलिए अब हमने क्या पुट करना है, put x plus 4 equals to 0। X की वैल्यू मिल गई हमें -4, फिर से पुट कर दीजिए -4 -4 प्लस 1 -3, -4 प्लस 2 यानी -2। अगेन ये फैक्टर 0, ये फैक्टर 0, ये फैक्टर 0, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए b के साथ, -4 प्लस 3 यानी -1, -4 प्लस 3 प्लस 5 that is +1। ठीक, तो ये वैल्यूज हो गई हमारे पास minus b equals to 4 3 जा 12, 2 जा 24। फिर थर्ड फैक्टर को हमने 0 रख देना है, x plus 5 को 0 पुट किया, x equals to -5। यहाँ पे अब आपके पास क्या वैल्यू आएगी, -5 -4 -3, किसके इक्वल, ये 0, ये 0, ये भी 0। तो यहाँ से मुझे c की वैल्यू मिल जाएगी -5 प्लस 3 -2 और -1। यहाँ से आया +2, 2 से ये कैंसिल, -2 आ जाएगा, 3 2 जा 6, 5 जा 30। C is equals to -30। तीनों वैल्यूज आ गई a, b और c। अब ये वैल्यू हमें कहाँ पुट करनी है, यहाँ पर आंसर हमें मिल जाएगा। तो partial fraction जो हमारे पास होंगे, a की वैल्यू कितनी आ जाएगी, a के प्लेस पर हमने फाइंड किया है -3, b के प्लेस पर हम पुट करेंगे 24 और c के प्लेस पर हम पुट करेंगे -30। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये माइनस साइन यहाँ पे आ जाता है, 1 minus 3 upon x plus 3 plus 24 upon x plus 4 minus 30 upon x plus 5। तो जब भी डिग्री सेम है आपने क्या करना है, x cube यहाँ और x cube यहाँ, दोनों का कोफिशिएंट देखना है, जो भी कांस्टेंट होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, और बाकी सीरियल से a upon b upon c upon आप यूज करेंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। इसी टाइप का दूसरा क्वेश्चन है, x minus 2 x minus 3 x minus 4 upon में है 2x minus 1 x plus 1 और x minus 5। ठीक है, आपने क्या करना है, x x x, जितने x के फैक्टर हैं न्यूमरेटर के वो मल्टीप्लाई किया, कितना आया x cube. Upon में जो x के फैक्टर हैं that is x into x x square, और जब आप 2x से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2x cube. ठीक है, न्यूमरेटर का जो कॉफिशिएंट है 1, अपॉन में जो डिनोमिनेटर का कॉफिशिएंट है यानी 2, तो हाफ को आप क्या कर देंगे सेपरेट, और प्लस में आप लेंगे a upon जो फर्स्ट फैक्टर है यानी 2x minus 1, फिर जो सेकेंड फैक्टर है और फिर जो थर्ड फैक्टर है।
ये तीनों टर्म हमने ले लिए। फिर दूसरा स्टेप क्या करना है, एलसीएम। चलिए एलसीएम ले लेते हैं। x minus 1, x minus 3, x minus 4 किसके इक्वल आ जाएगा? ऑब्वियसली 1 के साथ। जब हम इस टर्म को कैंसिल आउट करेंगे तो ये 2 एक्स्ट्रा होगा अपॉन में, ठीक है। इस 2 का आप क्या करेंगे, ऊपर सबके साथ एलसीएम आ जाएगा और फिर ये 2 यहाँ लेफ्ट साइड ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। तो इक्वल टू में हमें क्या मिल जाएगा, 1 के साथ 2x minus 1, x plus 1 और x minus 5। A के साथ आ जाएगा आपका 2 x plus 1 और x minus 5। B के साथ 2, 2x minus 1 और x minus 5। C के साथ भी एक तो 2 आएगा, फिर 2x minus 1 आएगा और x plus 1 आएगा। जब आप एलसीएम ले रहे हैं, 4 टर्म्स हैं आपके पास, तो इसके जब आप इंटू करेंगे तो ये तीनों फैक्टर मल्टीप्लाई होंगे 1 के साथ, ए के साथ ये मल्टीप्लाई होगा, ये मल्टीप्लाई होगा, ये मल्टीप्लाई होगा, बी के साथ 2 इंटू this into this और सी के साथ ये तीनों फैक्टर, ठीक है। और वो 2, क्योंकि यहाँ अपॉन में वो 2 नहीं है, तो वो 2 इनके साथ कहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा, यहाँ पर ये 2 यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। बाकी मेथड पूरा सेम है। फिर से हमने क्या पुट करना है, 2x minus 1 को 0, x की वैल्यू आ गई हाफ। जहां जहां 2x minus 1 है वो सारे फैक्टर तो कैंसिल आउट हो जाएंगे। ये वैल्यू मुझे क्या मिल जाएगी, this is 2 half minus 1, half minus 3, half minus 4 और इक्वल टू में 2a half plus 1 and half minus 5। Solve किया हमने, 2 2 से 2 तो यहीं पे कैंसिल कर दीजिए, this is minus half, 2 3 जा 6 यानी माइनस 5 बाई 2, 2 4 जा 8 यानी माइनस 7 बाई 2। किस a into 3 by 2, 2 1 minus 5 2 जा 10 यानी माइनस 9 बाई 2। एक 2 से एक 2 कैंसिल, एक 2 से एक 2 कैंसिल। अब ये वैल्यू आ गई मेरे पास, एक माइनस से एक माइनस कैंसिल, ठीक है, और 5 7 जा 35 अपॉन 2, ठीक है, माइनस माइनस प्लस, और इधर आ गया मेरे पास 9 3 जा 27। तो ये 27 कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ अपॉन में, ठीक है। तो ए की वैल्यू हमें मिल जाएगी 35 अपॉन 2 इंटू 27 यानी 54।
ठीक है जी। अब हम बिल्कुल सेम ऐसे ही सेकेंड टर्म को पुट कर दें। x plus 1 को 0 रखा आपने, x आ गया आपके पास -1। फिर से इस इक्वेशन में हमें पुट करना है 2 इंटू -1 -1 यानी -2, -1 -3 -4, -1 -4 -5 equals to. अब x plus 1 यहाँ भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, ये सब टर्म्स तो 0 हो जाएंगे। ये मुझे क्या मिल जाएगा, 2b -2 -1 यानी -3, -1 -5 यानी -6। एक माइनस एक माइनस, दो माइनस से कैंसिल, इस माइनस को एज it is रखेंगे, 2 से 2 भी कैंसिल, और कुछ कैंसिल हो सकता है, 2 से ये 6 कैंसिल हो सकता है, और 5 4 जा 20, तो b की वैल्यू हमें मिल जाएगी 20/9। ठीक हो गया। अब हमने c की वैल्यू फाइंड करनी है, तो उसके लिए मुझे क्या पुट करना पड़ेगा, x minus 5 को 0 लेंगे आप, यानी x को आप पुट कर रहे हैं 5, पूरी इक्वेशन में पुट कर दें आप, तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, 5 माइनस 1 यानी 4, 5 माइनस 3 यानी 2, 5 माइनस 4 यानी 1। ठीक हो गया। ये पूरा फैक्टर फिर से 0 हो जाएगा, ये फैक्टर 0 हो जाएगा और ये फैक्टर भी 0। यहाँ पे आपने क्या रखना है, 5, 10 माइनस 1 यानी 9, 5 प्लस 1 यानी 6। इस 2 से ये 2 कैंसिल, 2 3 जा 6, बस c की वैल्यू आपको मिल जाएगी 4/27। A आपको मिल गया 35/54, B आ गया 20/9 और C आ गया 4/27। ये वैल्यूज उठा के आपने कहाँ पुट कर देनी है, A, B और C के प्लेस पर। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से वही है, degree of numerator 3, degree of denominator is also 3। जो डिनोमिनेटर में x cube का फैक्टर है उसके साथ कोई मल्टीपल नहीं है, न्यूमरेटर में भी जो x cube है वो सिंगल x cube है, तो आप इसको क्या एज्यूम करेंगे, 1, क्योंकि यहाँ पे जो कांस्टेंट है और यहाँ पे जो x cube का कांस्टेंट है, this upon this, 1 upon 1, that is 1, plus a upon first factor, b upon second factor and c upon third factor. ठीक हो गया। अब आपने फिर क्या करना है, एलसीएम लेना है। 1 के साथ ये तीनों टर्म मल्टीप्लाई होंगे तो क्या मिलेगा हमें, x minus 1 x minus 2, x minus 3। A के साथ क्या नहीं आएगा, x minus 1 नहीं आएगा। B के साथ क्या नहीं आएगा, b के साथ आपका x minus 2 नहीं आएगा, ठीक है। और c के साथ क्या नहीं आएगा, x minus 1 आएगा और 2 आएगा, 3 नहीं आएगा। अपॉन का फैक्टर अपॉन के फैक्टर से कंप्लीट कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आपने क्या करना था, यस फटाफट बताओ, x minus 1 को हम क्या रखेंगे, 0, जो फर्स्ट टर्म है। क्या वैल्यू आ गई, x equals to 1। पूरी क्वेश्चन में पुट करना है। यहाँ रखा हमने 1 क्यूब 1 ही हो गया, ये 0, ये 0, ये 0, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए। A into 1 minus 2 यानी -1 एंड -2। जब हम इन दोनों को इंटू करेंगे तो +2 आएगा और वो ट्रांसफर हो जाएगा अपॉन में, तो वैल्यू आ गई मेरे पास 1/2। ठीक है, दूसरा टर्म पुट कर दीजिए, x minus 2 को 0 के इक्वल, x हो गया मेरे पास 2, अब 2 क्यूब यानी 8, ये 0, ये 0, ये 0, जहां भी ये फैक्टर इन्वॉल्व है वो पूरा टर्म 0 हो जाएगा। इसके लिए क्या वैल्यू होगी, b 2 minus 1 and 2 minus 3, 2 minus 3 is -1, this is -1। तो यहां से b की वैल्यू कितनी मिल गई मुझे, -8। Now third factor x minus 3 equals to 0 और x equals to 3। Now 3 cube, that is 3 cube is 27। ये टर्म 0, ये टर्म 0, ये टर्म 0, यहाँ पे पुट कर दीजिए 3 minus 1 and 3 minus 2, तो c की वैल्यू आ गई 27/2। तीनों वैल्यूज आ गई, यहाँ पे पुट कर देंगे तो partial fraction हमारे पास क्या आ जाएगा, x minus 1, x minus 2, x minus 3, किसके इक्वल, 1 प्लस a, a के प्लेस पर 1/2 x minus 1 के साथ, b के प्लेस पर -8 और c के प्लेस पर 27/2 और x minus 3। This is our answer. ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट टाइप देख लें। जब डिग्री ऑफ न्यूमरेटर ग्रेटर है, बड़ा है किससे, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर से। जैसे यहाँ पावर 3 है और यहाँ पावर 2 है, तो आपने क्या करना है, इसमें एक काम एक्स्ट्रा हो जाता है हमारे पास। पहले हमें डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर को क्या करना पड़ेगा, डिवाइड। यहाँ डिनोमिनेटर लिया आपने, न्यूमरेटर जो आपके पास है वो आप यहाँ पे ले लीजिए। अब हम इसको डिवाइड करेंगे। डिवाइड करते हुए एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, हमेशा पावर्स क्या होनी चाहिए, डिक्रीजिंग, यानी अगर यहाँ 3 है फिर 2 फिर x फिर कांस्टेंट, वही सेम यहाँ पर होना चाहिए, तो डिवीजन में आपके पास प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए x square को मुझे किससे इंटू करना है कि x cube हो जाए, x से।
x into x square बन गया आपका x cube. जब आपने इस x को इससे इंटू किया तो क्या आ जाएगा 3x square. जब आप x से 2 को इंटू कर रहे हैं तो आपका आ जाएगा 2x। ठीक है, ये तो आपका कैंसिल हो गया, सबके साइन चेंज कर दीजिए। अब हमें मिल गया 3x square minus 2x और प्लस 3। ठीक, अब x square को किससे इंटू करेंगे कि 3x square आ जाए, 3 से। 3 को इससे इंटू किया आपने 9x, 3 को 2 से इंटू किया that is 6। फिर से सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये कैंसिल हो गया, यहाँ से आपको मिल गया 7x और माइनस 3। इससे आगे डिवाइड नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे अब पावर कितनी है 1। जब तक पावर इक्वल होती है तब तक डिवाइड होगा। ठीक है, अब आपने इसको कैसे लिखना है, let x cube plus 3 upon, इसके हम वापस फैक्टर कर दें, x square 3x plus 2, क्या लिख सकते हैं इसको हम, x square minus 2x minus x plus 2, यानी x minus 2 यहाँ से और x minus 1 यहाँ से, दो फैक्टर हो गए इसके, x minus 2 और x minus 1। क्या लेंगे आप इसको, इक्वल टू, जितने टाइम डिवाइड किया है वो सेपरेट हो जाएगा, प्लस a upon जो फर्स्ट फैक्टर है और प्लस b upon जो सेकंड फैक्टर होगा। ठीक है, तो सेकंड फैक्टर क्या हो जाएगा हमारे पास, सेकंड फैक्टर है x minus 1। फिर से वही LCM आप लेंगे, x plus 3, इसके साथ ये दोनों टर्म आ जाएंगे आपके x minus 2 और x minus 1। फिर a के साथ क्या नहीं आएगा, x minus 2 नहीं आएगा, और b के साथ क्या नहीं आएगा, x minus 1 नहीं आएगा। इक्वल टू में x cube plus 3। बस यहाँ तक चेंज है, बाकी पूरा प्रोसेस वही है। फिर आपने क्या पुट करना है, एक बार x minus 2 को 0 रखना है, x equal to 2 आएगा। जहां जहां x minus 2 है वो फैक्टर 0 हो जाएंगे, a की वैल्यू आपको मिल जाएगी 2 क्यूब यानी 8 प्लस 3 इक्वल्स टू ये 0 ये 0, यहाँ पे आपने 2 रखा that is a, तो a की वैल्यू आ गई मेरे पास 11। ठीक है, अगली बार फिर से दूसरा फैक्टर हमने 0 रख दिया, यानी x minus 1 को 0 रखा, x equal to 1 आया, ये फैक्टर 0 ये फैक्टर 0, यहाँ से मुझे b मिल जाएगा, that is minus b equals to, यहाँ पे जब हम वैल्यू रखेंगे प्लस 1 का क्यूब तो 1 आएगा और 3 यानी 4, तो b की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस 4। तो जो आंसर हो गया मेरे पास, partial fraction आ गए, वो क्या आ गए, now partial fraction equals to क्या हो जाएंगे, ये टर्म साथ में रहेगा, फिर प्लस आप लेंगे a के प्लेस पर 11 और b के प्लेस पर क्योंकि माइनस है यहाँ पे आप माइनस ले लेंगे और ये आपको x4 upon x plus 1, x plus 2 और x plus 3। ठीक है, पावर फिर से न्यूमरेटर की ग्रेटर है डिनोमिनेटर के कंपैरिजन में, हमें डिवाइड करना पड़ेगा। डिवाइड करने के लिए हमें क्या करना है, पहले डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करना है। इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, x square 1x और 2x 3x और 2 1 2, ये लिख दिया हमने। फिर से हमने इसको x plus 3 से मल्टीप्लाई किया। जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये पॉलिनोमियल हमें मिल जाएगा x cube, यहाँ से 3x square और यहाँ से 3x square, तो वो हो जाएगा 6x square. X हो जाएगा आपका 9 और 2 11x और 3 2 जा 6। सिंपली आप मल्टीप्लाई कर लें पहले इनको, फिर इससे न्यूमरेटर को आपने क्या करना है, डिवाइड करना है। x से आप मल्टीप्लाई करेंगे, पावर 4 आपको मिल गई, 6x cube आ गया, 11x square आ गया और 6x आ गया। जब आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, -6x cube -11 और -6x। फिर से हमें क्या लाना है अब, -6x cube, यहाँ पे है x cube तो -6 और आ जाएगा। अब आगे डिवाइड नहीं होगा। अब आपने इसको क्या एज्यूम करना है, let x4 upon x plus 1 x plus 2 x plus 3 equals to किसके इक्वल, x minus 6, जितने टाइम डिवाइड हुआ है, और a upon first factor, b upon second factor and c upon third factor. इसमें कोई डाउट? नो। चलिए अब फिर से हमने क्या करना है, LCM लेना है और LCM के बाद डिनोमिनेटर तो आपका कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो जो वैल्यू आ गई वो क्या आ गई, x minus 6 के साथ x plus 1 भी होगा, x plus 2 भी होगा और x plus 3 भी होगा। A के साथ क्या क्या आएगा, x plus 2 आएगा और x plus 3 आएगा। B के साथ क्या आएगा, x plus 1 होगा और x plus 3 होगा। C के साथ केवल दो टर्म होंगे, एक x plus 1 और एक x plus 2। बाकी प्रोसीजर पूरा सेम है। क्या करना है हमें, पहले फर्स्ट फैक्टर को 0 रखना है, x की वैल्यू निकालनी है और सब जगह पुट करनी है। -1 की पावर 4 किया तो 1 ही हो जाएगा, प्लस आ जाती है, ये 0 ये 0 ये 0, यहाँ से मुझे वैल्यू मिल जाएगी a की। -1 प्लस 2 यानी +1, -1 प्लस 3 यानी +2, तो a आ गया मेरे पास 1/2। ठीक है, दूसरा फैक्टर है x plus 2 को 0 रखा, x की वैल्यू आ गई आपके पास -2, -2 to the power 4 यानी 16, फिर से ये फैक्टर 0, ये फैक्टर 0, ये फैक्टर 0, यहाँ पे -2 रखना है हमें। -2 plus 1 is -1, -2 plus 3 is +1, so b equals to -16। ठीक है जी, और इसी टाइप से हम c find कर देते हैं, that is x plus 3 को 0 रख दिया आपने तो x आ गया आपका -3। यहाँ पे -3 टू the power 4 यानी 81 इक्वल्स टू ये 0, ये 0, ये 0, और यहाँ पे वैल्यू कितनी आई c के साथ, -3 प्लस 1 -2 एंड -1, फिर से +2 हो जाएगा, यानी c आ गया आपका 81/2। तीनों वैल्यूज आ गई, बस ये वैल्यू हमें यहाँ पुट करनी है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर हो जाएगा x minus 6 plus a, a is half, b is -16, तो आप यहाँ पे -16 लिखेंगे और उसके साथ फैक्टर आ गया। c की वैल्यू है 81/2 और यहाँ पे x plus 3 आ जाएगा, that's it. ठीक है जी, तो अब आप इस टाइप के क्वेश्चंस अच्छे से ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। एक इंफॉर्मेशन और है कि अगर 11th, 10th और 12th CBSE board, Haryana board और राजस्थान बोर्ड के लिए मैथ्स की प्रिपरेशन करनी है आपके नियर डियर जो भी हैं, तो आप उनको बता सकते हैं maths on tips by A Verma. आप सब्सक्राइब करें, उसमें आपको कंप्लीट एक्सरसाइज वाइज हर क्वेश्चन आपको उसमें मिल जाएगा। आज इस वीडियो में इतना ही। Thank you.